कि क्या कारण रहा था जो भारतीय इतिहास के Jyadatar लड़ाइयां पानीपत के मैदान में ही लड़ी गई थी। तो इसके कुछ रीजन देखिए। पानीपत का जो एरिया था बेसिकली मेन भारत के एंट्रेंस वाले एरिया में पड़ जाता था। पानीपत का पहला रीजन। दूसरा रीजन, पानीपत का एरिया एक मैदानी क्षेत्र है। लड़ाई लड़ने के लिए रेगिस्तान और पहाड़ ये दोनों सुरक्षित नहीं होते हैं, जो ऊंचाई पे मिल गया उसको प्रॉफिट हो जाता था। तो यहां पे क्या है, ये एक मैदानी क्षेत्र था। तीसरा कारण कि पानीपत या हरियाणा का मौसम कश्मीर की तरह बहुत ठंडा नहीं है और ना ही वो और ना ये राजस्थान की तरह बहुत गर्म है और ना ही उसका मतलब ये मासीराम की तरह बहुत ज्यादा वर्षा होती है, एक नॉर्मल मौसम है। दूसरा, यमुना नदी के किनारे होने की वजह से यहाँ पानी के भी संसाधन की कोई कमी नहीं रहती थी। तीसरा कारण क्या था कि जो हिंदुस्तान का राजा यहाँ लड़ता था उसको पता था कि बाई the वे हम हारे हैं तो यहां से हमें बैकअप मिल सकता है, पीछे से बैकअप मिल सकता है। और यहां जो विदेशी आक्रांता आक्रमण करने आता था उसको भी पता था कि अगर भागे तो भागने का भी मौका है और पीछे से रसद की सप्लाई भी हमें हो सकती है। कई कारण रहे थे जिस वजह से पानीपत में भारत का युद्ध का अखाड़ा बन के रह गया पानीपत।